नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज संसद में प्रस्तुत किए जा चुके बजट 2022-23 की। जी हां, आज संसद में वित्त मंत्री के द्वारा बजट 2022-23 को प्रस्तुत किया गया। 2022 में भारत अमृत महोत्सव का आयोजन कर रहा है और इस अमृत महोत्सव के आयोजन के साथ ही भारत अब अपनी आजादी के 100 वर्ष की ओर बढ़ रहा है और इस आगे आने वाले 25 वर्ष को बजट में एक नाम दिया गया और वह नाम दिया गया अमृत काल का। और बजट में इस अमृत काल के दौरान विकास की एक रूपरेखा तय की गई जिसमें चार प्राथमिकताओं पर जोर दिया गया है। ये चार प्राथमिकताएं कौन-कौन सी हैं, जरा उसे सुनिए। पहला, पीएम गतिशक्ति। दूसरा, समावेशी विकास यानी कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट। तीसरा, उत्पादकता वृद्धि और निवेश। सूर्योदय के अवसर मतलब सनराइज अपॉर्चुनिटीज। इसका अर्थ है कि जो नई नई कंपनियां हैं, नए नए स्टार्टअप्स हैं, उनके लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज होंगी। फिर इसी तीसरी प्राथमिकता में शामिल है ऊर्जा संक्रमण, मतलब एनर्जी ट्रांजिशन की बात हो रही है। कन्वेंशनल फ्यूल से रिन्यूएबल फ्यूल की ओर, रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स की ओर। और फिर इस तीसरी प्राथमिकता का जो अंतिम घटक है या कंपोनेंट है वह है जलवायु कार्रवाई या क्लाइमेट एक्शन। और चौथी प्राथमिकता है निवेश का वित्त पोषण। चलिए हम बात करते हैं पहली प्राथमिकता की या फर्स्ट प्रायोरिटी की, मतलब पीएम गतिशक्ति की। बजट में पीएम गति शक्ति को चलाने वाले सात इंजन की बात की गई है और ये सात इंजन कौन-कौन से हैं? सड़क, रेलवे, हवाई अड्डे, बंदरगाह मतलब पोर्ट, जन परिवहन मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, जलमार्ग और रसद अवसंरचना यानी कि लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर। पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान के दायरे में आर्थिक परिवर्तन यानी कि Economic ट्रांसफॉर्मेशन, उसका निर्बाध मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी, इसका मतलब है कि सीमलेस मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी और लॉजिस्टिक एफिशिएंसी के लिए सात इंजन शामिल होंगे। एनआईपी यानी कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में इन सात इंजनों से संबंधित परियोजनाओं को पीएम गति शक्ति ढांचे के साथ जोड़ा जाएगा। इसमें से अगर हम बात करें सड़क परिवहन की, तो उसके विषय में बजट में यह बात कही गई है कि 2022-23 में राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क का 25,000 किलोमीटर तक विस्तार किया जाएगा।
राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क के विस्तार के लिए 20,000 करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। वहीं अगर हम मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की बात करें, जिससे संबंधित प्रावधानों की घोषणा भी बजट में की गई है, तो उसके अंतर्गत 4 स्थानों पर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्कों के कार्यान्वयन के लिए 2022-23 में पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड के माध्यम से ठेके पर दिए जाएंगे। बजट में रेलवे से संबंधित कुछ घोषणाएं की गई है, जरा उन घोषणाओं पर गौर कीजिए। घोषणाएं यह है कि स्थानीय व्यवसायों मतलब जो लोकल बिजनेस हैं और आपूर्ति श्रृंखला मतलब सप्लाई चेन की सहायता के लिए एक स्टेशन एक उत्पाद मतलब वन स्टेशन वन प्रोडक्ट की अवधारणा को लाया गया है। 2022-23 में 2000 किलोमीटर रेलवे नेटवर्क को कवच के तहत लाया जाएगा। अब ये कवच क्या है? तो कवच एक स्वदेशी विश्व स्तरीय प्रौद्योगिकी है जिसमें रेलवे नेटवर्क पर जो खतरे होते हैं उन खतरों को कम से कम किया जाता है इस तकनीकी मदद से। उसके अलावा अगले 3 वर्षों के दौरान 400 नई पीढ़ी की वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण किया जाएगा। फिर रेलवे के अंतर्गत ही अगले 3 वर्षों के दौरान मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक के लिए 100 पीएम गतिशक्ति कार्गो टर्मिनल विकसित किए जाएंगे। अब हम बात करते हैं एक नए विकास कार्यक्रम की जिसका नाम है पर्वतमाला, और यह विकास कार्यक्रम संबंधित है किससे? रोपवे से। तो जिस पर्वतमाला की मैंने यहां पर बात की है वह पर्वतमाला राष्ट्रीय रोपवे विकास कार्यक्रम से संबंधित है और इस कार्यक्रम को पीपीपी पर चलाया जाएगा, मतलब यह पीपीपी मोड पर होगा। और इसके अंतर्गत 2022-23 में 60 किलोमीटर लंबी 8 रोपवे प्रोजेक्ट को कॉन्ट्रैक्ट पर दिया जाएगा। अब बात करते हैं दूसरी प्राथमिकता की, जो है इंक्लूसिव डेवलपमेंट। इंक्लूसिव डेवलपमेंट के अंतर्गत बजट में जो व्यवस्थाएं लाई गई है या जिन प्रावधानों की घोषणा की गई है, अगर हम उस पर गौर करें तो कृषि के अंतर्गत हम यह देखते हैं कि 1.63 करोड़ किसानों को गेहूं और धान की खरीद के लिए 2.37 लाख करोड़ रुपए के सीधे भुगतान की बात बजट में की गई है। फिर कृषि के अंतर्गत ही रासायनिक मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिए जाने की भी बात की गई है, मतलब यहां पर नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा देने की बात कही गई है, जिसमें प्रारंभिक जो फोकस होगा वह होगा गंगा नदी के किनारे 5 किलोमीटर चौड़े कॉरिडोर में।
और फिर उसके अलावा नाबार्ड कृषि और ग्रामीण उद्यम के लिए जो स्टार्टअप्स होंगे उसको भी फाइनेंस करेगा। इसकी भी व्यवस्था बजट 2022-23 में की गई है। बजट में एक टर्म यूज किया गया, किसान ड्रोन। इस किसान ड्रोन के अंतर्गत क्या शामिल है उस पर गौर कीजिए। एक, क्रॉप असेसमेंट मतलब फसल मूल्यांकन, फिर भूमि अभिलेखों के डिजिटलीकरण मतलब ये कि जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनका डिजिटलाइजेशन किया जाएगा। उसके अलावा कीटनाशकों का छिड़काव और फिर पोषक तत्व कि पौधों को कितना पोषक तत्व मिल रहा है या उनमें कितने पोषक तत्वों की कमी है उससे संबंधित। फिर केन बेतवा परियोजना की भी बात बजट में की गई, जिसके अंतर्गत केन बेतवा लिंक परियोजना के कार्यान्वयन के लिए 1400 करोड़ रुपए के खर्च की बात बजट में की है। उसके अलावा केन बेतवा लिंक परियोजना में 9.08 लाख हेक्टेयर किसानों को सिंचाई का लाभ मिलेगा, ऐसा बजट में बताया गया। अब इसी समावेशी विकास के अंतर्गत माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस की भी बात की गई है। इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि उद्यम, ई श्रम, एनसीएस यानी कि नेशनल करियर सर्विस और असीम पोर्टल। असीम का मतलब यहां पर है कि आत्मनिर्भर स्किल्ड एम्प्लॉय एम्प्लॉयर मैपिंग, इन पोर्टल को आपस में जोड़ा जाएगा। वहीं आगे यह बात कही गई बजट में कि 130 lakh micro small medium enterprises ने ECLGS मतलब emergency credit linked guarantee scheme के तहत उनको अतिरिक्त ऋण प्रदान किया गया है। और फिर इसी ECLGS को इन माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के लिए मार्च 2023 तक बढ़ाया जाएगा। बजट में यह बात कही गई कि ECLGS के तहत गारंटी कवर को 50,000 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 5 लाख करोड़ रुपए किया जाएगा। फिर आगे कि सूक्ष्म और लघु उद्यम मतलब माइक्रो और स्मॉल जो इंटरप्राइजेस हैं उनके लिए क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट, इसके तहत सूक्ष्म और लघु उद्यम के लिए 2 लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त ऋण दिया जाएगा। फिर आगे कि 6000 करोड़ रुपए के एक्सपेंडिचर के साथ माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के जो प्रदर्शन है उनको बढ़ाने और तेज करने का कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। अब बात करते हैं स्किल डेवलपमेंट की। तो इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि ऑनलाइन प्रशिक्षण के माध्यम से व्यक्तियों को स्किल, रीस्किल और अप स्किल किया जाएगा और इसके लिए digital ecosystem for skilling and livelihood मतलब देश स्टैक ई पोर्टल शुरू किया जाएगा। वहीं ड्रोन शक्ति और ड्रोन एज ए सर्विस की सुविधा के लिए स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा।
फिर अगर हम आगे शिक्षा की बात करें तो इस कोरोना महामारी के दौरान बच्चों की शिक्षा सबसे ज्यादा प्रभावित रही है। इसी को देखते हुए बजट में यह बात कही गई है कि पीएम ई विद्या के one class one TV channel कार्यक्रम को 200 टीवी चैनलों तक विस्तारित किया जाएगा। महत्वपूर्ण सोच कौशल मतलब क्रिटिकल थिंकिंग स्किल को बढ़ावा देने के लिए वर्चुअल लैब और स्किलिंग ई लैब की स्थापना की जाएगी। बजट में आगे यह बात कही गई कि डिजिटल शिक्षकों के माध्यम से हाई क्वालिटी या उच्च गुणवत्ता वाली ई सामग्री विकसित की जाएगी और व्यक्तिगत सीखने के अनुभव के साथ वर्ल्ड क्लास क्वालिटी वाली यूनिवर्सल एजुकेशन के लिए डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना की भी बात बजट में की गई है। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की, तो नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम के लिए एक ओपन प्लेटफॉर्म शुरू किया जाएगा। फिर वही कि गुणवत्तापूर्ण मानसिक स्वास्थ्य परामर्श और देखभाल स्वास्थ्य के लिए राष्ट्रीय टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। इसमें 23 टेली मानसिक स्वास्थ्य केंद्रों का एक नेटवर्क स्थापित किया जाएगा, जिसमें निमहंस नोडल केंद्र होगा और अंतर्राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान बंगलोर मतलब international institute of information technology प्रौद्योगिकी सहायता प्रदान करेगा। फिर वहीं अगर हम आंगनबाड़ी की बात करें तो आंगनबाड़ी को भी सशक्त करने की बात बजट में की गई है। इसमें यह बात कही गई है कि मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य और सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 के माध्यम से महिलाओं और बच्चों को सशक्त किया जाएगा और साथ ही 2 लाख आंगनबाड़ियों को अपग्रेड किया जाएगा। अब बात हर घर नल से जल योजना की, जिसकी बात बजट में की गई है। इसके अंतर्गत हर घर नल से जल के तहत 2022-23 में लगभग 4 करोड़ परिवारों को कवर करने के लिए 60,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं और सभी के लिए आवास के अंतर्गत पीएम आवास योजना के तहत 2022-23 में 80 लाख घरों को पूरा करने के लिए 48,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। बजट में पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास को भी शामिल किया गया है और इसके अंतर्गत उत्तर पूर्व में इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल डेवलपमेंट के लिए एक नई स्कीम चलाई गई है जिसका नाम है पीएम डिवाइन, मतलब Prime minister development initiative for north east region, इस योजना के तहत युवाओं और महिलाओं के लिए जो लाइवलीहुड एक्टिविटीज होती है उसको मजबूत करने के लिए, उसको सक्षम बनाने के लिए 1500 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। बजट में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की घोषणा की गई है। इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि देश की उत्तरी सीमा पर स्थित जो बॉर्डर विलेज है, जहां पर कि कम आबादी है, मतलब स्पार्स पॉपुलेशन है, वहां लिमिटेड कनेक्टिविटी है और लिमिटेड इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो इन गांवों के जीवन को वाइब्रेंट बनाने के लिए वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की घोषणा की गई है। बैंकिंग के संदर्भ में बजट में यह बात कही गई है कि 1.5 लाख डाकघरों में से 100% कोर बैंकिंग सिस्टम पर आएंगे। साथ ही जो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक हैं उनके द्वारा 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयां स्थापित की जाएंगी। बात अगर करें ई पासपोर्ट की, तो इसके अंतर्गत बजट 2022-23 में यह बात कही गई कि एम्बेडेड चिप और फ्यूचरिस्टिक तकनीक के साथ ई पासपोर्ट शुरू किए जाएंगे। वहीं बजट में अर्बन प्लानिंग की भी बात कही गई है। इसके अंतर्गत बिल्डिंग बायलॉज मतलब भवन उपनियम का मॉडर्नाइजेशन किया जाएगा। साथ ही साथ टाउन प्लानिंग स्कीम और ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट लागू किए जाएंगे और शहरी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए बैटरी स्वैपिंग नीति लाई जाएगी। इसका अर्थ यहां पर यह हुआ कि जो बैटरी से चलने वाले वाहन हैं वो वाहन इन चार्जिंग स्टेशनों पर जाएंगे, अपने डिस्चार्ज बैटरी को उन चार्जिंग स्टेशनों पर देंगे और फिर उन चार्जिंग स्टेशन से वो फिर जो चार्ज बैटरी वो उसे ले लेंगे। तो यही है बैटरी स्वैपिंग नीति। अब बात करते हैं डिफेंस सेक्टर की। तो डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता को प्राप्त करने के लिए बजट 2022-23 में यह व्यवस्था की गई है कि डिफेंस में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर किया जाता है उसका 68% जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उससे पूरा किया जाएगा। उसके साथ ही साथ डिफेंस में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया जाता है उसका 25% उद्योग, स्टार्टअप और एकेडमिया के लिए खोला जाएगा। अब यहां पर बात आगे होगी सनराइज अपॉर्चुनिटी की। उसके अंतर्गत artificial intelligence, जियो स्पेशल सिस्टम और ड्रोन, सेमीकंडक्टर और इसके इकोसिस्टम, स्पेस इकोनॉमी, जीनोमिक्स और फार्मास्यूटिकल्स, ग्रीन एनर्जी और क्लीन मोबिलिटी सिस्टम जैसे सनराइज अपॉर्चुनिटी में रिसर्च एवं डेवलपमेंट के लिए सरकार के द्वारा योगदान किया जाएगा। फिर जो हमारी तीसरी प्राथमिकता थी और उसके अंतर्गत जो एनर्जी ट्रांजिशन की बात हो रही थी और क्लाइमेट एक्शन की बात हो रही थी, उसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि 2030 तक 280 गीगावाट सौर ऊर्जा स्थापित करने के लिए इसे प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के साथ जोड़ा जाएगा और इसके लिए 19,500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त आवंटन किया जाएगा। साथ ही साथ थर्मल पावर प्लांट में 5 से 7% बायोमास पैलेट का उपयोग किया जाएगा। मतलब यहां पर यह है कि थर्मल पावर प्लांट में ऊर्जा उत्पादन के लिए जो इनपुट का प्रयोग किया जाता है उस इनपुट में 5 से 7% बायोमास पैलेट का प्रयोग होगा। अब इस प्रयास से किन लाभों की प्राप्ति हो सकती है? तो पहला लाभ तो ये कि हर वर्ष 3.8 metric million ton carbon dioxide की बचत होगी। फिर वहीं किसानों को अतिरिक्त आय और स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे। साथ ही साथ कृषि क्षेत्रों में पराली जलाने से बचने में भी यह मदद करेगा। उसके अलावा आगे जो बजट में प्रावधान किया गया है उसके लिए यह है कि जो इंडस्ट्रीज हैं उनके लिए कोल गैसिफिकेशन और कोयले को रसायनों में बदलने के लिए 4 पायलट परियोजनाएं स्थापित की जाएंगी। फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के किसानों को वित्तीय सहायता जो कृषि वानिकी को अपनाना चाहते हैं उसके लिए दी जाएगी। लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट के लिए बजट में यह बात कही गई है कि IT based unique land parcel identification number की व्यवस्था की जाएगी। उसके बाद वैसी कंपनियां जिनको लगता है कि वह व्यवसाय से बाहर हो जाए तो उसके लिए बजट में यह बात कही गई है कि मौजूदा समय में जहां एक कंपनी को बंद होने में 2 साल का वक्त लगता है, अब एक नई व्यवस्था लाई जाएगी जिसके द्वारा अब वो कंपनी 6 माह में ही अपने व्यवसाय से एग्जिस्ट कर सकती है। बजट में AVGC प्रमोशन की बात की गई और उसके लिए टास्क फोर्स गठन करने की भी बात की गई। क्या होता है AVGC? तो AVGC का अर्थ यहां पर है कि audio, video, gaming and comic. वित्त मंत्री का यह कहना है कि यह जो क्षेत्र है AVGC, इसमें युवाओं के लिए रोजगार के अवसर हैं, इसीलिए इस क्षेत्र को प्रमोट किया जाए, उनको प्रोत्साहित किया जाए। वहीं आगे दूरसंचार क्षेत्र में 5G के स्पेक्ट्रम आवंटन के लिए उस स्पेक्ट्रम आवंटन में निजी क्षेत्र शामिल हो, उसको प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के साथ जोड़ा जाएगा। साथ ही साथ निर्यात को बढ़ावा देने के लिए, मतलब ये कि एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए जो मौजूदा स्पेशल Economic जोन है उसके जगह पर एक नया कानून लाया जाएगा। अब बात करते हैं हम चौथी प्राथमिकता की, जो है वित्तीय निवेश या फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट। इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि 2022-23 में प्राइवेट निवेश और डिमांड को बढ़ाने के लिए पब्लिक इन्वेस्टमेंट जारी रहेगा। अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो इसमें यह बात कही गई है कि पिछले वर्ष की तुलना में 35.4% की वृद्धि की जाएगी बजट 2022-23 या वित्तीय वर्ष 2022-23 में। वहीं आगे यह बात भी कही गई कि 2022-23 में जो एक्सपेंडिचर किया जाएगा वह जीडीपी का 2.9% होगा और सेंट्रल गवर्नमेंट का इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर जीडीपी का 4.1% होगा। बजट में गिफ्ट सिटी से संबंधित भी कुछ प्रावधान है, जिसके अंतर्गत वर्ल्ड क्लास लेवल का इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन को वहां पर स्थापित होने की अनुमति दी जाएगी। साथ ही साथ गिफ्ट सिटी में इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर को भी खोला जाएगा ताकि समय पर अंतर्राष्ट्रीय विवाद को निपटाया जा सके। वहीं ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए जो संसाधन जुटाने की बात की जाती है बार-बार, उन संसाधनों को या यूं कहें कि पूंजी को जुटाने के लिए सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड जारी किए जाएंगे। अब यहां पर एक महत्वपूर्ण घोषणा की गई है, वह घोषणा है रुपए के डिजिटल फॉर्म की, जिसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा 2022-23 से डिजिटल रुपए की शुरुआत की जाएगी। बजट में राज्यों की राजकोषीय स्थिति को मजबूत करने के प्रावधान भी शामिल हैं। इसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि अर्थव्यवस्था में समग्र निवेश को बढ़ाने में राज्यों की सहायता के लिए 2022-23 में 1 लाख करोड़ के बजटीय आवंटन की जाएगी। फिर आगे कि सामान्य उधार के अलावा अगर राज्य अतिरिक्त उधार लेते हैं तो फिर यह जो उधार वो लेंगे वो अगले 50 वर्ष के लिए इंटरेस्ट फ्री होगा।
दो हज़ार बाईस-तेईस में राज्यों को उनकी जीडीपी के चार प्रतिशत के राजकोषीय घाटे की अनुमति दी गई है, जिसमें से 0.5% बिजली क्षेत्र के सुधारों से जुड़े होंगे। अब बात करते हैं राजकोषीय घाटे की। तो बजट की घोषणा के समय वित्त मंत्री ने जो बात कही है उसके अनुसार 2025-26 तक राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का साढ़े चार प्रतिशत होगा, उन्होंने यह प्रस्तावित किया है। फिर वही, फिर अगर हम राजकोषीय घाटे की बात करें वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए, तो उनका अनुमान है कि यह जीडीपी का 6.4% होगा और 2021-22 वित्तीय वर्ष के लिए राजकोषीय घाटे का संशोधित अनुमान वह है सकल घरेलू उत्पाद का 6.9%। बजट में लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन मतलब एलआईसी के पब्लिक इशू के जल्द ही आने की बात कही गई है और एक महत्वपूर्ण घोषणा की गई है, वह घोषणा है क्रिप्टो टैक्स की, जिसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि डिजिटल एसेट्स को होल्ड करने पर एक टैक्स लगेगा जो होगा 30%, और यही वो टैक्स है जिसे हम क्रिप्टो टैक्स कहते हैं। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में बजट 2022-23 से संबंधित जो महत्वपूर्ण घोषणाएं की गई उन महत्वपूर्ण घोषणाओं पर हमने गौर किया। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.